Hey what's up guys, welcome to my channel and I am back with a new video.
दोस्तों हम लोग हमारी स्मार्टफोन पे एक चीज़ की डिमांड सबसे ज़्यादा करते हैं, वो है ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग बैटरी और एक पावरफुल रैम वाला स्मार्टफोन, साथ में एक कमाल का प्रोसेसर। इस टाइम पे मार्केट पे जो भी मिड रेंज और बजट स्मार्टफोन सेल होते हैं उनमें ज़्यादातर गेमिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इसीलिए कंपनियां भी ये चीज़ को समझते हैं और कम रेंज के अंदर अच्छा प्रोसेसर के साथ में अच्छा रैम वाला स्मार्टफोन देने की कोशिश भी कर रहे हैं। दोस्तों नोकिया अपकमिंग x200 series में एक चीज़ जो मुझे सबसे ज़्यादा खास लगा वो इसकी बैटरी ऑप्टिमाइजेशन, क्योंकि ये फ़ोन पे आपको स्टॉक एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेगा एंड्रॉयड 12.0 के साथ में और इसकी वजह से इसका स्टॉक एंड्रॉयड के साथ ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी नेक्स्ट लेवल वाला होगा। दोस्तों बाकी कुछ कंपनियां हैं जो उसकी स्मार्टफोन पे नियरली स्टॉक एंड्रॉयड एक्सपीरियंस देने की कोशिश करते हैं, लेकिन नोकिया एक ऐसे ब्रांड है जो उसकी हर किसी स्मार्टफोन पे आपको प्योर स्टॉक एंड्रॉयड एक्सपीरियंस देता है, जो लेटेस्ट एंड्रॉयड के साथ में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देता है। और दोस्तों नोकिया यहाँ पे बैटरी ऑप्टिमाइजेशन के साथ साथ कुछ और भी चीज़ दे रहा है जो आउट ऑफ द बॉक्स मिलेगा आपको। और ये काफ़ी खास बात है कि नोकिया उसकी x200 सीरीज पे आपको एक 30 वाट का फास्ट चार्जर देगा, जो आप इसकी 6000 मिली एम्पियर बैटरी को within one hour full charge कर पाएंगे। और ये काफ़ी बड़ी बात है नोकिया मिड रेंज यूज़र के लिए। तो Nokia x200 सीरीज सबसे पहले ग्लोबली लॉन्च होने के बारे में उम्मीद है, क्योंकि नोकिया का अनाउंसमेंट के हिसाब से यह स्मार्टफोन ग्लोबली लॉन्च किया जाएगा और यह चार वेरिएंट के साथ में आएगा। एक है सिक्स जी बी रैम के साथ में sixty four G B internal storage, एक है सिक्स जी बी रैम के साथ one twenty eight G B, eight G B RAM के साथ में one twenty eight G B and eight G B RAM के साथ में two fifty six G B internal storage वाला ऑप्शन आपको मिलेगा। According to a new report, the Nokia x200 series आपको चार डिफरेंट कलर ऑप्शन के साथ में मिलेगा। एक है ब्लैक, दूसरा है ब्लू, तीसरा है पिंक और यहाँ पे एक व्हाइट कलर ऑप्शन के साथ में मिलेगा, जो यहाँ पे सिरेमिक व्हाइट कलर ऑप्शन के साथ देखने को मिलेगा। लेकिन ये स्मार्टफोन को ग्लोबली हर एक कंट्री पे लॉन्च नहीं किया जाएगा, ये बेसिकली कुछ कंट्री की स्पेशल मार्केट हिसाब से लॉन्च किया जाएगा और ये व्हाइट कलर काफ़ी महंगा बिक सकता है नॉर्मल कलर के हिसाब से और ये काफ़ी अच्छी दिखने में भी होगा, जो फोन को एक प्रीमियम और स्मार्ट लुक प्रोवाइड करेगा। इसकी कैमरा सेंसर के बारे में थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है, क्योंकि यहाँ पे नोकिया जो x200 सीरीज की कैमरा होगा, यहाँ पे कुछ रूमर के हिसाब से 150 मेगापिक्सल का कैमरा हो सकता है और यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन हिसाब से यहाँ पे 200 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप देखने के बारे में उम्मीद है। According to a new information, ये x200 सीरीज की जो बेस मॉडल होगा वहाँ पे आपको 200 मेगापिक्सल कैमरा नहीं मिलेगा, शायद 150 मेगापिक्सल कैमरा मिलेगा, लेकिन इसका अल्ट्रा मॉडल पे आपको 200 मेगापिक्सल कैमरा ही मिलेगा।
तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इसके बारे में जो भी नया अपडेट आएगा और जो भी नया न्यूज़ आएगा वो आपको मैं सबसे पहले इन्फॉर्म कर पाऊँ, ताकि आप इस डिवाइस के बारे में सभी रिपोर्ट और सभी न्यूज़ सबसे पहले जान सके। So let me know your thought on this and I will see you guys tomorrow. Peace out.